Good morning everyone. आज कर रहे हैं हम लोग Class-12 maths nios का चैप्टर 6 Sequences and Series, और आज हम कर रहे हैं इसकी एक्सरसाइज 6.3। तो पढ़ते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है prove that if the number of terms of an AP is odd. Question कह रहा है कि आपको प्रूव करना है अगर किसी एपी में ऑड नंबर की टर्म्स हो, मतलब टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हो वो ऑड हो, तो उसका जो मिडिल टर्म होगा is the arithmetic mean between the first and the last term. तो उसका जो मिडिल टर्म होगा वो भी वही होगा जो उसकी फर्स्ट और लास्ट टर्म का अर्थमेटिक मीन होगा। तो आपने देखा होगा यहाँ पर एक नई टर्म आ गई है अर्थमेटिक मीन। पहले वो समझ लेते हैं क्या होती है। कोई भी एपी में मान लीजिए कोई भी एपी है, एपी तो आपको पता है जिसमें डिफरेंस कॉमन होता है, Series में देख रहे होंगे आप 1 प्लस 2 3 प्लस 2 5 प्लस 2 7 प्लस 2 9, कोई भी एपी है तो अगर मैं इन दोनों टर्म्स का अर्थमेटिक मीन निकालूं तो वो भी वही आएगा जो कि इन दोनों के बिल्कुल बीचों बीच वाला टर्म होगा। समझे आप? अब अर्थमेटिक मीन क्या होता है? अर्थमेटिक मीन का मतलब होता है कि अगर आपको किन्हीं दो टर्म्स का एग्जैक्ट सेंटर वाला नंबर चाहिए तो आप क्या करें, उन दोनों टर्म्स को ऐड कर दें और डिवाइडेड बाय 2 कर दें। तो 5 प्लस 1 6 हो गया, six upon two is equals to three. तो ये 3 तो इन दोनों का अर्थमेटिक मीन है, ये 3 अर्थमेटिक मीन है, लेकिन इन दोनों के बीचों बीच जो नंबर होगा वो भी ये ही होगा। तो यही बात वो आपको प्रूफ करने के लिए कह रहा है, समझे आप? तो अर्थमेटिक मीन हो गया कि किन्हीं भी तीन टर्म्स की हम बात करें तो जो बीच वाला नंबर होगा वो भी वही होगा जो अगल बगल वाले नंबर का अर्थमेटिक मीन होगा। जैसे आप इसको चेक कीजिए, नाइन प्लस फाइव होता है फोर्टीन, फोर्टीन डिवाइडेड बाई टू होता है seven, nine plus five upon two यह आता है सेवन, ठीक है। तो यानी इन दोनों का अर्थमेटिक मीन निकालोगे तो भी सेवन आएगा, और इन दोनों के बीचों बीच अगर आप कोई नंबर देखते हैं तो वो भी सेवन होगा। अब देखिए बीचों बीच का क्या मतलब है, देखिए अब मान लीजिए आप 2 3 4 5, 5 टर्म्स है, तो इनका जो बिल्कुल एग्जैक्ट सेंटर वाला नंबर होगा वो ये 5 होगा। आप देख रहे हैं ये बिल्कुल बीचों बीच का नंबर है, दो इधर छूटे दो इधर छूटे, तो बिल्कुल बीचों बीच का। आप इन दोनों का अर्थमेटिक मीन निकालिए, नाइन प्लस वन होता है टेन, टेन डिवाइडेड बाई टू होता है फाइव। तो आप देख रहे हैं कि इन दोनों का अर्थमेटिक मीन भी वही होगा जो इन दोनों के बिल्कुल बीच का टर्म होगा। यही क्वेश्चन में वो प्रूव करने के लिए कह रहा है। वो बोल रहा है कि अगर कोई एपी है और उसमें ऑड नंबर्स में है, मतलब कि टर्म्स की वैल्यू ऑड नहीं कह रहा है, वो बोल रहा है जो नंबर ऑफ टर्म्स है वो ऑड है। जैसे मान लीजिए 1 3 5, तो वो इनकी बात नहीं कर रहा है कि ये ऑड होंगी ये वैल्यूज, नहीं, वो बोल रहा है टोटल नंबर कितने हैं इसमें, 1 2 3, 3 टर्म्स हो गई, तो ये जो 3 टर्म्स है ये एक ऑड नंबर है। तो आप देख रहे हैं वो कह रहा है कि अगर टोटल टर्म्स ऑड नंबर्स में हो, जैसे मान लीजिए 1 3 5 7 9, देखिए कितनी हो गई टोटल 1 2 3 4 5, कि अगर ऐसी एपी है तो उनके लिए जो बीचों बीच की जो टर्म होगी वो उस एपी की फर्स्ट और लास्ट टर्म का अर्थमेटिक मीन के बराबर ही होगी। ये बात हमें प्रूफ करनी है, समझे आप। तो अब शुरू करते हैं हम लोग और सबसे पहले एक अज्यूम करते हैं कोई एपी। तो मान लीजिए अगर कोई भी एपी है तो उसमें फर्स्ट टर्म तो आपको पता है ए होता है, तो इसको ये तो वैल्यू, वैल्यू की बात करें ना हम लोग कि A, A plus D, A plus two D, ये तो वैल्यू हो गई उसकी एंड सो ऑन। मैं नंबर्स की बात करूं अगर कि जो पहली वाली टर्म होती है उसको हम कहते हैं ए वन, या मान लीजिए वो फर्स्ट पोर्शन की टर्म है, उसके बाद सेकंड पोर्शन की टर्म हो गई, फिर थर्ड पोर्शन की टर्म हो गई। ऐसा करते करते मान लीजिए उसमें एन टर्म्स हैं, टोटल कितने नंबर की टर्म्स हैं, एन टर्म्स हैं। यहाँ पे ये वैल्यू आ गई A N. Okay, total number of terms हो गई एन, और एन जो है वो ऑड नंबर है, मतलब कि ये टोटल टर्म जो हो गई वो एक, तीन, पाँच, सात, नौ में से कोई कितनी भी टर्म्स हो सकती है, ठीक है। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलते हैं। मान लीजिए फर्स्ट टर्म हो गई हमारी ए और लास्ट टर्म हो गई हमारी ए एन। तो क्वेश्चन ने कहा था कि फर्स्ट और लास्ट का अर्थमेटिक मीन भी बराबर होगा उसकी सेंटर वाली टर्म के बराबर। तो जैसा क्वेश्चन ने कहा है वैसी ही कंडीशन रख के हम सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन ने कहा कि फर्स्ट और लास्ट यानी सबसे पहली और आखिरी जो टर्म होंगी उनका अर्थमेटिक मीन, तो पहले उनका अर्थमेटिक मीन निकालना पड़ेगा हमें। तो सबसे last term A N, A N का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D, ये एनथ नंबर पर टर्म है तो A plus N minus one into D. और फर्स्ट टर्म क्या हो गई ए, इनका अर्थमेटिक मीन निकालिए तो ये आ जाएगा कितना, A plus A plus N minus one into D upon में टू, ये इनका अर्थमेटिक मीन हो गया। देख रहे हैं आप, डिवाइडेड बाई टू कर हमें हमने भी पढ़ा था कि फर्स्ट और लास्ट को प्लस कीजिए, डिवाइडेड बाई टू कीजिए, बिल्कुल सेंटर वाली टर्म आ जाएगी। तो ये ए प्लस ए हो गया two A plus N minus one into D upon में टू, ये आ गया इनका अर्थमेटिक मीन। ओके, अब आगे चलते हैं। क्वेश्चन ने कहा कि इसकी जो सेंटर वाली टर्म होगी वो भी इतनी ही आनी चाहिए। तो एक इक्वेशन तो हमारी ये बन गई कि हमें अर्थमेटिक मीन तो मिल गया, अब हमें सेंटर वाली टर्म निकालनी पड़ेगी और इन दोनों को मैच करवाना पड़ेगा, क्या वो एक जैसी है। सेंटर वाली टर्म क्या होगी, देखिए अगर आपके पास कोई भी ऑड नंबर्स में टर्म है, ऑड नंबर्स मतलब मान लीजिए यहाँ पे फाइव बॉक्सेस हैं, तो आप कह सकते हैं कि ये वाला बॉक्स जो है वो बिल्कुल मिडिल पे है, क्योंकि दो इधर से दो इधर से, तो ये बिल्कुल बीचों बीच है, ठीक है। लेकिन अगर चार बॉक्सेस हैं तो वहां पर ये आप देखिए, आप मिडिल निकालेंगे तो वो यहाँ कहीं आना चाहिए, तो मतलब ना तो वो ये होगा ना वो ये होगा। लेकिन ऑड नंबर्स में हम एकदम सेंटर वाला वैल्यू फाइंड कर सकते हैं।
तो इसको निकालने का एक फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप सेंटर वाला पोजीशन निकालना है आपको, तो आप क्या करते हैं कि टोटल जो नंबर ऑफ टर्म्स है, जैसे मान लीजिए टोटल टर्म्स कितनी होगी 1 2 3 4 5, तो आप क्या करेंगे उसको डिवाइडेड बाय 1 प्लस करके 2 कर देंगे। देखिए जैसे कि टोटल 5 थी तो 5 प्लस 1 अपॉन 2 यानी ये हो जाएगा 6 upon two is equal to 3, यानी थर्ड टर्म का जो बॉक्स होगा वो बिल्कुल सेंटर पे होगा। देखिए 1 2 3 1 2 3, आप इधर से चले इधर से चले, ये सेंटर पे होगा। तो सेंटर वाला वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि हमें एक सेंटर वाली वैल्यू चाहिए, चाहे आप किसी के लिए भी करें, चाहे आप ये तीन बॉक्सेस के लिए करें। देखिए तीन बॉक्स हैं, तो अगर मुझे सेंटर वाला चाहिए तो हम क्या करेंगे, n plus one upon two यानी कि three plus one upon two या जाएगा four upon two is equals to two, यानी सेकंड पोजीशन का जो बॉक्स होगा, ये सेकंड इसकी पोजीशन आई है, यानी सेकंड नंबर पे जो बॉक्स होगा इधर से चले या इधर से चले वो बिल्कुल सेंटर का होगा। तो अगर मुझे इस अर्थमेटिक मीन की एकदम सेंटर पोजीशन चाहिए तो उसमें भी तो हम यही रूल अप्लाई करेंगे कि टोटल टर्म्स कितनी थी एन, तो सेंटर पोजीशन कैसी आएगी n plus one upon two. ठीक है, अब ये जो वैल्यू आई ये तो पोजीशन का नंबर आया, नंबर ऑफ पोजीशन, या जिसको हम एन के लिए कहते थे, याद है आपको, a plus n minus one into D, यानी ये जो एन है वो ये आ गया, अब वो एन नहीं रहा, एन असल में ये बन गया है, यानी ये उस जगह का नंबर है। जैसे हमने किया था ना 1 3 5, तो यहाँ पर जो 3 है वो कौन सी पोजीशन पे, सेकंड पोजीशन पे, तो ये एन का वैल्यू तो है 2, तो यहाँ पर एन का वैल्यू जैसे 2 आ रहा है, यहाँ पर एन का value n plus one upon two आ रहा है, तो असल में ये एक नंबर है, समझ गए आप, ये पोजीशन का एक नंबर है, ये वैल्यू नहीं है पोजीशन की, ये इस 3 को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, ये इस 3 की जो पोजीशन है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। जैसे यहाँ पे 3 की पोजीशन कौन सी है, सेकंड पोजीशन है, तो वैसे ये सेंटर पोजीशन का नंबर डिनोट कर रहा है, मतलब ये जो, ये जो नंबर है ये सेंटर पोजीशन की वैल्यू को डिफाइन नहीं करता, ये 3 को डिफाइन नहीं करता, ये इस 2 को डिफाइन करता है कि जो उसकी पोजीशन है। ठीक है, अब देखते हैं आगे चलते हैं। अब जैसे ही हमें ये सेंटर पोजीशन का नंबर मिल गया तो हम इसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। फॉर्मूला क्या होता है ए एन का, a plus n minus one into D. तो हमारे पास ए तो इस पूरी Series के लिए सेम ही रहेगा, ए प्लस एन की जगह पे हमें क्या रखना है, n plus one upon two और माइनस का वन इंटू डी, यानी सेंटर पोजीशन पे जो वैल्यू होगी वो ये वाली होगी। और यही तो क्वेश्चन हमें प्रूव करने के लिए कह रहा था कि सेंटर पोजीशन पे जो वैल्यू होगी वो फर्स्ट और लास्ट पोजीशन की वैल्यू के अर्थमेटिक मीन के बराबर होगा, यानी ये वैल्यू और ये वैल्यू हमारी अब मैच करनी चाहिए, इक्वल आनी चाहिए। ठीक है, तो जरा सॉल्व करके देखते हैं क्या ये इसके बराबर बनेगा, चेक करते हैं। ये हो गया ए प्लस, इसको हमें एलसीएम लेना पड़ेगा तो टू वन ज़ा टू इधर चला जाएगा, होल अपॉन में टू आ जाएगा into D, one minus two होता है माइनस वन, तो वैल्यू आ जाएगा हमारा a plus n minus one upon two into D.
और सॉल्व करते हैं इसको, तो ये टू तो जो है वो इस वाली टर्म के साथ है, एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा two A plus N minus one into D, अब होल अपॉन में टू आ जाएगा। ये वैल्यू आई A plus sorry A N plus one upon two, यानी ये सेंटर पोजिशन की वैल्यू आई है, समझा। यानी जो हमने भी यहाँ पे नंबर निकाला था ना N plus one upon two, इस पोजीशन पे ये वैल्यू रखा हुआ है, समझे आप। और ये वैल्यू आप मैच कीजिए, इसके बिल्कुल इक्वल है। देखिए टू ए, ये देखिए टू ए, यहाँ पे भी two A plus N minus one into D upon में टू, ये देखिए मैच कर रहा है। तो हम कहेंगे from first and second arithmetic mean of first and last is equals to value between first and last, या वैल्यू की जगह आप लिख दीजिए वैल्यू ऑफ टर्म, या सीधा टर्म भी लिख सकते हैं, term is in between first and last in odd series, hence proof. ये हमने प्रूफ कर दिया। ओके, समझ गया कि यहाँ पर से हमने देखा कि जो हम अर्थमेटिक मीन निकाल रहे थे वो भी उतना ही था जितना सेंटर पोजिशन पे जो टर्म था उसका वैल्यू था, समझा। अब इसको जरा एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं, हम सीधा सीधा भी समझ सकते हैं इसको। अगर सीधा सीधा हम चेक करें कि ये सब वैल्यूज ना रखना पड़े, ये एन प्लस वन वगैरह, आपको Series तो पता है arithmeticprogression की, वो होती है ए, ये आपको पता है फर्स्ट पोजीशन पे जो वैल्यू होती है उसको हम ए कहते हैं, second position A plus D होती है, फिर third position A plus two D होती है, और fourth position A plus three D, ऐसा करते करते हम चलते हैं। तो हमें तो केवल ऑड Series की बात कर रहे थे हम लोग, तो हमें ये नहीं लेना है, हमें ऑड लेना है, ऑड नंबर्स में लेना है। तो उसने कहा था क्वेश्चन में कि इन दोनों का जो अर्थमेटिक मीन निकालिए, तो इनका अर्थमेटिक मीन क्या होगा, A plus two D plus A upon two. इनका अर्थमेटिक मीन निकाला तो ये हो जाएगा two A plus two D upon two is equals to two common ले लेंगे, ये आ जाएगा A plus D upon two, two से टू कैंसिल, कितना आ गया ए प्लस डी। तो देखिए क्या वो सेंटर पोजीशन के नंबर के बराबर है, बिल्कुल है। यही बात तो प्रूव करने के लिए रहा है। तो इसके लिए हमने इसको इस पैटर्न को लगाया कि हम यहाँ पे तो केवल तीन टर्म्स की बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम कितनी भी टर्म्स की बात कर रहे हैं कि कोई सी भी टर्म्स लीजिए आप, कितनी भी टर्म्स लीजिए, बस वो ऑड नंबर्स में होनी चाहिए, तो उनके लिए ये वैल्यू आएगा। ओके, तो ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। पढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है between seven and eighty five M numbers of arithmetic means are inserted. Seven and eighty five के बीच में एम नंबर्स हैं जो कि अर्थमेटिक मीन है, one two and so up to M तक जाता है, मतलब कि एम नंबर्स हैं टोटल, और वो अर्थमेटिक मीन है। So that the ratio of M minus three and mth means is eleven twenty four. इस तरह से रखे गए हैं कि इस वाली टर्म का और इससे पहली वाली एम माइनस थ्री वाली टर्म का रेशियो इतना है इलेवन ट्वेंटी फोर। आपको बताना है कितने नंबर्स इनके बीच में रखे गए हैं।
ओके, तो शुरू करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहले देखिए अर्थमेटिक मीन तो अभी हमने डिस्कस किया था फर्स्ट क्वेश्चन में कि मान लीजिए नंबर्स है हमारे पास वन एंड नाइन, इस एग्जाम्पल को यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे। इसका अर्थमेटिक मीन होता है दोनों को प्लस कीजिए, डिवाइडेड बाय टू कीजिए, इसका सेंटर नंबर आ जाएगा nine plus one ten divided by two आ जाएगा कितना फाइव। इन दोनों का arithmetic mean nine plus five fourteen plus divided by two तो हो जाएगा seven, five plus one six divided by two आ जाएगा थ्री। आप चेक कीजिए ये तीनों नंबर जो है ये अर्थमेटिक मीन है, ये भी मीन था, ये भी मीन था और ये भी मीन था। तो ये तीनों इस तरह से सेट होंगे कि इन दोनों को भी अगर हम इन्वॉल्व कर दें तो ये एक arithmeticprogression बनाते हैं। आप चेक कर सकते हैं one plus two three, three plus two five, five plus two seven, seven plus two nine. समझे? तो क्वेश्चन कह रहा है जो आपको गिवन है वो केवल इन नंबर्स की बात कर रहा है, इनको वो कह रहा है one two three and so on M number रखेंगे। जैसे आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास केवल तीन अर्थमेटिक मीन है, यहाँ पर कह रहा है आपके पास एम अर्थमेटिक मीन है, यानी इसके बीच में एम नंबर्स रखे गए हैं, उन्हीं को हमें बताना है। लेकिन इसके हिसाब से पहले हम ये क्वेश्चन को बनाते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वो किन किन का रेशियो दे रहा है। देखिए सबसे पहला नंबर है सेवन और आखिरी नंबर है एटी फाइव, इनको तो वो इन्वॉल्व ही नहीं कर रहा है, वो केवल इनके बीच वाले नंबर की बात कर रहा है। तो मान लीजिए इनके बीच में उसने इसको फर्स्ट पोजीशन दी होगी, इसको सेकंड दी होगी, और जो ये वाला नंबर बोला होगा ये उसने एम बोला होगा। अब ये अगर एम है तो इससे जस्ट पहले वाला एम माइनस वन होगा। आपको पता है कि अगर ये सातवां नंबर होगा तो ये छठवां नंबर होगा, तो ये पांचवा नंबर होगा, ये फिर एम माइनस टू वाला नंबर होगा और ये एम माइनस थ्री वाला नंबर होगा। तो क्वेश्चन में जो आपको रेशियो दिया जा रहा है वो इन दोनों का दिया जा रहा है कि एम का, सॉरी, एम माइनस थ्री का रेशियो और एम का रेशियो दे रखा है आपको इलेवन ट्वेंटी फोर, ये दे रखा है। लेकिन जब हम सॉल्व करेंगे तो हम तो इनको भी इन्वॉल्व करेंगे, क्योंकि अभी हमने क्या कहा था कि ये इन दोनों को मिलाकर भी arithmeticprogression बन जाता है, तो यानी ये और ये भी इस प्रोग्रेशन के टर्म होंगे, तो इनको भी तो हमें नंबर देना पड़ेगा, इनको भी तो पोजीशन देना पड़ेगा। तो हम दोबारा से इसको नंबर देते हैं। तो हमने कहा ये हो गया फर्स्ट पोजीशन, ये हो गई सेकंड पोजीशन, ये हो गई थर्ड पोजीशन। ऐसे करते करते हम जाएंगे तो ये आ जाएगी हमारी एम प्लस टू पोजीशन। कैसे, आप चेक कीजिए। अगर बीच में टोटल तीन नंबर थे, हमने कहा कि बीच में तीन अर्थमेटिक अर्थमेटिक मीन है, यानी कि तीन नंबर बीच में, तो एक ये और एक ये, ये भी तो टोटल में ऐड होंगे, तो तीन प्लस दो कितने हो गए, पाँच, यानी थ्री प्लस टू फाइव हो गए। तो अगर बीच में एम नंबर्स हैं तो एक ये हो गया और एक ये हो गया, तो टोटल एम प्लस टू हो गए। तो अगर हम यहाँ से वन टू थ्री करके चलेंगे तो ये एम प्लस टू वाला नंबर हो जाएगा लास्ट वाला, ठीक है। अगर ये एम प्लस टू है तो ये जो जिसको क्वेश्चन एम नंबर का अर्थमेटिक मीन कह रहा था, इसका नंबर हो जाएगा एम प्लस वन। कैसे, अगर ये एम प्लस टू है तो इससे जस्ट पहले वाला m plus two minus one ही तो होगा, तो वो सॉल्व करेंगे, टू माइनस वन वन होता है तो वो एम प्लस वन वाला नंबर बनेगा। ये जो एम माइनस वन वाला था क्वेश्चन के हिसाब से, वो नई जो हमने उनको Series में नया नंबर जो दिया है उसके हिसाब से कितना होगा, एम वाला होगा। इससे जस्ट पहले वाला वो एम माइनस वन वाला होगा और इससे जस्ट पहले वाला एम माइनस टू होगा। अब हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलना है, लेकिन जो टर्म्स के जो नंबर हैं वो अपने वाले रखने हैं जो हमने बनाए हैं, ये आप देख रहे हैं। तो सबसे आखिरी वाला जो टर्म हो गया इसका फॉर्मूला हमें पता है, एल इज, एल होता है 85, लास्ट टर्म को हम क्या कहते हैं एल, और इसका फॉर्मूला भी होता है A plus N minus one into D. A plus N की जगह पे क्या है M plus two minus one into D is equals to eighty five. अब ए की जगह पे है seven, two minus one one हो जाएगा, into D is equals to eighty five. ये हो जाएगा m plus one into D is equals to eighty five minus seven, D is equals to हो जाएगा एटी फाइव माइनस सेवन कितना हो जाएगा सेवेंटी एट अपॉन में एम प्लस वन। ओके, अब देखिए हमारे पास डी का वैल्यू आ गया। अब क्वेश्चन ने जैसे कहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि एम माइनस थ्री वाली जो टर्म थी, तो एम माइनस थ्री वाली टर्म का नंबर अब क्या हो गया है एम माइनस टू। तो हमारे पास फॉर्मूला था A plus N minus one into D upon A plus N minus one into D, ये था किसके लिए एम माइनस थ्री वाली टर्म के लिए और ये था एम वाली टर्म के लिए, इज इक्वल्स टू उसने कहा था इलेवन ट्वेंटी फोर है। वैल्यू रखेंगे ए की सेवन प्लस एन की जगह पे अब जो हम वैल्यू रखेंगे वो अपनी वाली जो हमने टर्म्स को नंबर दिए थे वो रखेंगे। सबसे पहले एम माइनस थ्री बोला था, तो एम माइनस थ्री हमारे हिसाब से क्या बना एम माइनस टू और minus one into D upon में सेवन प्लस एम वाली जो टर्म थी, एम वाली टर्म इनके हिसाब से जो थी वो हमारे हिसाब से क्या बनी M plus one minus one into D is equals to eleven upon twenty four. Okay, अब सॉल्व कीजिए, seven plus M minus three into D, D की जगह पे वैल्यू रखेंगे हम लोग seventy eight upon M plus one whole upon में यह आ जाएगा seven plus M plus minus ये कैंसिल हो जाएगा, केवल एम बचेगा और डी की वैल्यू रख लेंगे M plus one is equals to eleven upon twenty four. Solve करेंगे, एम प्लस वन इसके साथ चला जाएगा, seven into M plus one plus M minus three into seventy eight upon में एम प्लस वन इसके साथ चला जाएगा प्लस अच्छा, अपॉन में जो m प्लस वन था और इसके अपॉन में जो m प्लस वन था, जब हम एलसीएम लेंगे तो वो दोनों कैंसिल हो गए, eleven upon twenty four. Solve करेंगे, seven m plus seven plus seventy eight m minus seventy eight into three, three eight ज़ा ट्वेंटी फोर कैरी टू, थ्री सेवन ज़ा twenty one plus two twenty three whole upon में seven m plus seven plus seventy eight m is equals to eleven upon twenty four. Solve करेंगे इसको, सेम फैमिली है, सेवेंटी एट प्लस सेवन हो जाएगा एटी फाइव एम और माइनस का इसमें से सेवन चला जाएगा तो टू ट्वेंटी सेवन और अपॉन में ये भी आ जाएगा eighty five m plus seven is equals to eleven upon twenty four. इसको इधर लेके जाएंगे, इसको इधर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा eighty five m into twenty four minus twenty four का मल्टीप्लाई इससे भी होगा two twenty seven into twenty four is equals to eleven into eighty five m plus eleven into seven. ठीक है, सॉल्व करेंगे इसको तो ये आ जाएगा एटी फाइव इंटू ट्वेंटी फोर, इसको करेंगे तो ये आ जाएगा two zero four zero m minus two twenty seven into twenty four करेंगे तो ये आ जाएगा फाइव डबल फोर एट और is equals to eleven five ज़ा फिफ्टी फाइव, इलेवन एट ज़ा eighty eight plus five ninety three m और प्लस सेवेंटी सेवन। इसको इधर लेके आते हैं, two zero four zero m minus nine three five m is equals to five double four eight और प्लस का सेवेंटी सेवन। सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा टेन माइनस फाइव फाइव और यहाँ बचेगा थ्री, थ्री माइनस थ्री ज़ीरो और यहाँ बचेगा हमारे पास, अ, ट्वेंटी माइनस नाइन इलेवन। ओके, ये आ जाएगा is equals to eight plus seven fifteen carry one, seven plus four eleven plus one twelve carry one, four plus one five और फाइव फाइव टू फाइव ये आ गया। तो m का वैल्यू आ जाएगा फाइव फाइव टू फाइव अपॉन में वन वन ज़ीरो फाइव। इसको हम करेंगे तो ये जाएगा फाइव टाइम्स, वन थाउजेंड फाइव ज़ा five thousand and one zero five five ज़ा फाइव ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा फाइव टाइम्स। तो m का वैल्यू आ गया हमारे पास कितना, फाइव। यानी टोटल इनके बीच में जो अर्थमेटिक मीन रखे गए थे वो ये पांच नंबर रखे गए थे। आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, टोटल हमारे पास m प्लस टू आए थे तो m प्लस टू में से ये दो हटा देंगे तो बचेगा कितना टोटल m। तो यानी कि m प्लस टू यानी कि फाइव प्लस टू सेवन हो जाएगा, सात में से ये दो हटे तो कितने बचे टोटल बीच में फाइव। तो यानी कि टोटल नंबर जो अर्थमेटिक मीन बीच में रखे गए थे वो थे फाइव। ओके, तो ये हो गया Question 2 हमारा कंप्लीट। तो आज के वीडियो में इतना ही करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके आगे के क्वेश्चंस। Thank you.